लाल सागर में हूतियों का आतंक लगातार बढ़ता जा रहा है। अब यमन के हूती लड़ाके सीधे israel पर हमले को उतारू हैं। लाल सागर में हूतियों के हमलों से शिपिंग सेवा को तगड़ा झटका लगा है। कमर्शियल जहाज़ों को लंबी दूरी तय करते हुए आगे बढ़ना पड़ रहा है। हूतियों की हेकड़ी निकालने के लिए America और ब्रिटेन कई देशों के साथ मिलकर अभियान चला रहे हैं, मगर यमन के इस विद्रोही गुट की ताकत कम होने की बजाय लगातार बढ़ती जा रही है। इस बीच एक खबर ने अमेरिकी प्रतिष्ठा को बड़ा झटका दिया है। दरअसल हूतियों पर लगाम कसने के लिए America पूरा जोर लगा रहा है, मगर उसे अब तक कोई खास सफलता नहीं मिली है। इस दौरान America ने खरबों रुपए पानी की तरह बहाते हुए हूतियों को काबू करने की कोशिश की, मगर बेलगाम हूती लड़ाके लगातार israel की मुश्किलें बढ़ा रहे हैं। साथ ही लाल सागर पर कब्जा जमाए हुए हैं। इस बीच America लाल सागर में तैनात अपने जहाज़ों के रखरखाव के लिए और पैसा लगाने जा रहा है। अमेरिकी सेना के नए बजट के तहत iran समर्थित प्रॉक्सी गुटों के हमलों को विफल करने के लिए America अपने मिसाइल के भंडारों को फिर से भरने की तैयारी में है। इसके लिए पेंटागन लगभग 1.2 बिलियन डॉलर खर्च करेगा। साथ ही मिडल ईस्ट में अपनी मौजूदगी को बढ़ाने के लिए भी America लगातार काम करता रहेगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक समुद्र से लॉन्च की जाने वाली RTX Corp standard missile 3 के ब्लॉक 1B के लिए करीब 190 मिलियन डॉलर खर्च होंगे। वहीं करीब 8.5 million dollar air to air AIM-X Sidewinder मिसाइलों पर खर्च होंगे। इसके अलावा मिडल ईस्ट अभियानों के एक साल के अनुमानित खर्च का सबसे बड़ा हिस्सा USS Bataan amphibious assault जहाज और USS Eisenhower carrier strike group के जहाज़ों के रखरखाव के लिए 300 मिलियन डॉलर खर्च हुआ। अमेरिकी वायु और नौसैनिक सहायता के लिए 16,000 डॉलर का बिल है, ताकि आत्मरक्षा अभियानों में सहायता के लिए फ्लेयर्स को फिर से भरा जा सके। israel को पहुंचाई जा रही एक सप्ताह की अमेरिकी सहायता की लागत करीब 120 मिलियन डॉलर होने की संभावना है। ऐसे में साफ है कि हूतियों को रोक पाने में America ने एड़ी चोटी का पूरा जोर लगाया है। बावजूद इसके हूतियों के हमले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। America और ब्रिटेन ने मिसाइलों, ड्रोन और लड़ाकू विमानों से हूतियों को निशाना बनाया। इलाके में अपने युद्धपोतों और एयरक्राफ्ट कैरियर को तैनात किया, लेकिन ये सभी नाकाफी साबित हुए हैं। इसके उलट हूतियों ने लाल सागर से होने वाले व्यापार को ठप कर दिया है। हूतियों की असल ताकत iran का समर्थन मिलना माना जा रहा है। हूतियों के पास लंबी दूरी की मिसाइलें हैं। iran ने पिछले एक दशक में उन्हें बैलिस्टिक मिसाइलों, क्रूज मिसाइलों और कई खतरनाक हमलावर ड्रोन से लैस किया है।
इससे हूतियों के हथियारों के भंडार भरे हुए हैं। हूती यमन में सऊदी अरब के खिलाफ एक लंबी लड़ाई लड़ने में सफल हुए। ऐसे में उन्हें एडवांस हथियारों वाले देशों के खिलाफ लड़ने का अनुभव है। पिछले कुछ सालों में हूती लड़ाके और भी साहसी हो गए हैं। उन्होंने israel पर भी मिसाइल और ड्रोन से हमला किया और दर्जन भर अमेरिकी रीपर ड्रोन को मार गिराया। इससे हूतियों की महत्वाकांक्षा और घमंड सातवें आसमान पर है।
Кристюш, ты видишь, что это такое?
उन्हें लगने लगा है कि यमन और उसके आसपास के इलाकों में उनकी ताकत को चैलेंज करने वाला कोई नहीं है। यमन एक ऐसे इलाके में स्थित है जहां युद्ध होने पर सीधे तौर पर वैश्विक नौवहन को खतरा पैदा हो सकता है।